नमस्कार, आज अपन बात करेंगे गुजरात के राजकोट के रहने वाले रमेश भाई रूपालिया के बारे में। इन्होंने जीवन में संघर्ष की एक पराकाष्ठा देखी है। एक समय इनके जीवन में ऐसा संघर्ष आया कि इनको कर्ज इतना हो गया कि इनको जमीन बेचनी पड़ी, फिर भी ये हिम्मत नहीं हारे और कैसे कैसे करते हुए अपना जीवन गुजारा किया। अस्सी रुपए महीने में गाय चराई और आज ये साल के तीन करोड़ रुपए कमा रहे हैं। सब इनकी मेहनत और जुनून के बदौलत। जीवन में अगर आप कुछ हार जाओ ना, तो कुछ ऐसी motivational, कुछ ऐसी इंस्पायरिंग स्टोरियां देखना, हो सकता है कि आपके जीवन में इतनी मुश्किलें न आई जितनी मुश्किलें इनके जीवन में आई। इसलिए मुश्किलों से कभी घबराना नहीं, उनका डटकर सामना करना। रमेश भाई रूपालिया के बारे में अपन जानते हैं, आइए देखते हैं। गुजरात के राजकोट के रहने वाले रमेश भाई रूपालिया दो हज़ार दो दो हज़ार चार घर की हालत बहुत खराब हुई। इतनी हालत खराब हुई कि कर्जा हो गया। कर्जा हुआ, उस कर्जे के चलते हुए उनके पास में दस एकड़ जमीन थी इनके पास में, वो सारी बिक गई, उसे सारा कर्जा चुकाया। लेकिन अब अब क्या था उनके पास में? कुछ भी नहीं था, दोनों खाली हाथ थे। लेकिन मन में एक उम्मीद थी, एक हौसला था, एक आत्मविश्वास था कि मैं कुछ कर दिखाऊंगा। अस्सी रुपए महीने में गाय चराना शुरू किया, लेकिन इससे भी इनका पूरा नहीं हुआ घर खर्च और नहीं चला। दो हज़ार दस दो हज़ार ग्यारह में गांव छोड़कर शहर आए। इनको लगा कि यार गांव छोड़ देते और शहर जाते, हो सकता है शहर में कुछ ज़्यादा कमाई कर लें। इसी होप, इसी आशा और इसी उम्मीद के साथ में ये शहर आए। वहां पर देखिए इन्होंने किया कि एक जैन परिवार की एक बंजर जमीन थी, उनके भी कुछ काम नहीं आ रही थी, बंजर जमीन थी। तो उन्होंने सोचा गांव का यार कोई व्यक्ति आया है तो उस जमीन की देखभाल करेगा और उनके भी काम हो जाएगा और इनके भी काम हो जाएगा। फिर रमेश भाई ने क्या किया देखिए, इस पर उन्होंने दो गाय और दो बैल के साथ में खेती करने लगे। अब आप देखोगे यार कि बंजर जमीन पर खेती करने लगे, बिल्कुल उनको आशा थी, उम्मीद थी कि इस बंजर जमीन को मैं एक दिन उपजाऊ जमीन बना दूंगा। और हुआ ऐसा भी। देखिए, गोबर व गोमूत्र की बनी खाद से बंजर जमीन को उपजाऊ बनाया। गोबर और गोमूत्र से उस बंजर जमीन को उपजाऊ बनाया और पहली बार उस पर पैंतीस लाख रुपए की कमाई की, पैंतीस नॉट। यहां से इनकी गाड़ी चल पड़ी। आज इनके पास में दो सौ पचास गायें हैं, हर माह चालीस लाख की कमाई करते हैं आप। देखिए आप वक्त का वक्त कब बदलता है, देखिए आप चालीस लाख पर मंथ कमाई, नॉट अस्सी रुपए पर मंथ में गाय चलाई। डिफरेंस देखना, अस्सी रुपए और चालीस लाख। यह सब मेहनत, जोश और जुनून से रमेश भाई ने कर दिखाया। क्या वो मेहनत, क्या वो जोश और जो जुनून नहीं रखते तो क्या आज हो पाता? No, never. इसलिए जीवन में कभी होप न छोड़े, हौसला बनाए रखे, उत्साह बनाए रखे, you can do it. इनकी मुख्य इनकम गाय के घी से होती है। रमेश भाई के पास में दो सौ पचास गाय हैं, इनकी मुख्य इनकम हो ना वो गाय के घी से बनी, घी से होती है। इनका घी पैंतीस सौ रुपये किलोग्राम में जाता है। एक के जी घी की कीमत पैंतीस सौ रुपये है इनकी। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह इनका जो घी है ना गायों का, एक्सपोर्ट होता है। तो तकरीबन तेईस, तेईस देशों में इनका गायों का घी एक्सपोर्ट होता है। You can believe it? नहीं, आप बिलीव नहीं करोगे, लेकिन बिल्कुल होता है। इनका घी निर्यात होता है। इनके सभी प्रोडक्ट की ऑनलाइन डिमांड रहती है। पता है इनके जो घी प्रोडक्ट है और दूसरे और अदर प्रोडक्ट है, इनके सारे की ऑनलाइन डिमांड रहती है। ये कभी रिटेल शॉप वगैरह नहीं लगाते, सारे सब ऑनलाइन ऑर्डर आते हैं और विदेशों से ऑर्डर आते हैं। ये अपना ट्रेनिंग सेंटर भी चलाते हैं। ये देखिए आप, ये अपना ट्रेनिंग सेंटर भी चलाते हैं। कोई आते हैं, अगर कोई कहता है इनसे कि हमें भी गायों का बिजनेस करना है, तो बिल्कुल अच्छी तरह से जानकारी देते हैं, समझाते हैं, सब कुछ करते हैं, क्या बेनिफिट है, क्या लॉस हो सकता है, इन फ्यूचर में क्या संभावना है, आगे क्या प्रोग्रेस हो सकती है, ये सब कुछ बताते हैं। तो रमेश भाई रूपालिया से आप जीवन की सबसे बड़ी सीख सक, सकते हो। जीवन में हजारों मुश्किलें आए, हजारों कठिनाइयां आए आपके जीवन में, लेकिन एक बात ध्यान रखना, उम्मीद, होप और हौसला कभी मत खोना। अगर आपके पास में सब कुछ खो दिया ना आपने, लेकिन फिर भी आप में अगर हौसला है, उत्साह है, उमंग है, उम्मीद है, तो ध्यान रखना जीवन में आपके पास में सब कुछ है। इसके बदौलत आप कुछ भी कर सकते हो।